मध्य प्रदेश की एक रामकथा वाचक गेरुआ वस्त्र पहनने वाली साध्वी को कांग्रेस ने विधानसभा का चुनावी टिकट दिया है आने वाले उपचुनाव के लिए। साध्वी राम सिया भारती। कांग्रेसी कह रहे, अगर BJP के पास राम है तो अब कांग्रेस के पास राम और सीता दोनों हैं। आप हैरत में होंगे कि एक साध्वी राम कथावाचक उमा भारती की तर्ज पर गेरुआ पहनने वाली महिला और राहुल गांधी वाली कांग्रेस की चुनावी उम्मीदवार, वो राहुल गांधी जो BJP के हिंदुत्व पर निशाना लगाने से नहीं चूकते, तो क्या ये विधानसभा उपचुनाव जीतने की रणनीति है? लेकिन मुकाबला कड़ा होगा, क्योंकि साध्वी राम सिया भारती के सामने जो BJP के उम्मीदवार हैं उनके सर पर उमा भारती का हाथ है। लेकिन आज जरा राहुल गांधी के हिंदुत्व का भी पोस्टमार्टम करेंगे। लेकिन राहुल गांधी वाली कांग्रेस को लेकर आज एक बड़ी खबर दक्षिण भारत से भी आई, जब मशहूर अभिनेत्री और कांग्रेस प्रवक्ता ख़ुशबू सुंदर ने कांग्रेस से इस्तीफा देकर BJP ज्वाइन कर ली। खुशबू ने इल्जाम लगाया कि पार्टी में जूनियर कार्यकर्ताओं की नहीं सुनी जाती, बल्कि उन्हें दबाया जाता है। यानी गांधी परिवार की वर्किंग स्टाइल एक बार फिर सवालों के घेरे में है। नमस्कार, मैं हूं आपका newsbaaz PrabhatShunglu. मेरा आज का सवाल, क्या मध्य प्रदेश चुनाव में कांग्रेस सॉफ्ट हिंदुत्व कार्ड खेल रही? अपने जवाब हां या ना में जरूर दीजिएगा। लेकिन पहले बात ख़ुशबू सुंदर की। कयास ये लगाया जा रहा है कि BJP तमिलनाडु राजनीति में ख़ुशबू सुंदर जैसे चेहरों के तलाश में थी ताकि तमिलनाडु में अपनी पैठ बढ़ा सके। ये तो कयास ही लगाए जा सकते हैं ख़ुशबू सुंदर को BJP राज्यसभा में बैठाना चाहेगी या अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए तैयार कर रही है। लेकिन ये ज़रूर है कि ख़ुशबू सुंदर ने ये पाया होगा कि कांग्रेस में अब उनका करियर किसी और भी नहीं जा रहा है। पिछले लोकसभा चुनाव में भी उनको उम्मीद थी कि पार्टी उनको टिकट देगी, चुनाव लड़वाएगी, मगर उनको निराशा ही हाथ लगी। SoniaGandhi को भेजे अपने इस्तीफे में खुशबू ने लिखा है कि उन्होंने कांग्रेस पैसे या नाम के लिए ज्वाइन नहीं की थी, छह साल पहले जब उन्होंने ज्वाइन की थी 2014 में। हालांकि यह बात पूरी तरह से सच नहीं हो सकती। राजनीति कोई गांधीगिरी या सोशल सर्विस के लिए तो नहीं ज्वाइन करता है। खुशबू के भी इरादे कोई राजनीतिक मुकाम हासिल करने के जरूर रहे होंगे, पर लगता है उनका सपना बुरी तरह टूट गया है कांग्रेस में रहते हुए। इसलिए उन्होंने कहा कि अब घर बदलने की और चलते हैं। तमिलनाडु की राजनीति में ख़ुशबू सुंदर कांग्रेस का चुनावी चेहरा तो कभी भी नहीं रही, वो ज़मीन की नेता भी नहीं एक तरह से। हाँ, अपने सफल फिल्मी करियर की बदौलत उनका अच्छा खासा फैन बेस ज़रूर है। अपने आक्रामक तेवर की बदौलत वो मीडिया में पार्टी का चेहरा ज़रूर बन गई थी। ख़ुशबू सुंदर ने कांग्रेस 2014 में ज्वाइन की थी, लेकिन आज अपने नए घर यानी BJP में गृह प्रवेश के बाद ख़ुशबू सुंदर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कसीदे काट दिए। तो ऐसा क्या हुआ कि खुशबू ने अचानक यह फैसला लिया और सिर्फ कांग्रेस छोड़ी नहीं बल्कि BJP ज्वाइन कर ली? ख़ुशबू सुंदर के कांग्रेस छोड़ने के कई कारण हो सकते हैं, जिनमें से कुछ कारण उन्होंने पार्टी अध्यक्ष SoniaGandhi को लिखे, जो खत में गिनाए। हालांकि अपना इस्तीफा देने से पहले पार्टी उनको पार्टी के प्रवक्ता पद से हटा चुकी थी। इस खत में उन्होंने आरोप लगाया कि उन जैसे निष्ठावान पार्टी कार्यकर्ताओं के लिए अब पार्टी में कोई जगह नहीं है, कांग्रेस में जगह नहीं है, क्योंकि उन जैसे लोगों को पार्टी के कुछ सीनियर कोई तरजीह नहीं देते हैं, बल्कि उल्टा उनको या उन जैसे कार्यकर्ताओं को दबाया जाता है। उन्होंने तो ये भी कहा अपने खत में जो SoniaGandhi को लिखा कि ये सारे नेता, वो तमिलनाडु के नेता की ही बात कर रही थी, कांग्रेस नेताओं की बात कर रही थी कि ये सारे नेता जमीन से कट चुके हैं। लेकिन अहम सवाल यह भी है कि सोनिया और राहुल गांधी की कांग्रेस क्या पार्टी नेताओं के एम्बिशन को कम आंकती है? किसी भी दूसरे पार्टी के नेताओं को, चाहे वो राज्य में काम कर रहे हों, चाहे वो केंद्र में काम कर रहे हों, चाहे वो सचिन पायलट हो या ख़ुशबू सुंदर हो, चाहे वो ज्योतिरादित्य सिंधिया हो या हेमंत बिस्व शर्मा हो, ये दोनों ही नेता BJP में हैं। शर्मा तो असम में मंत्री भी हैं। सचिन पायलट की तरह ज्योतिरादित्य भी राहुल के करीबी माने जाते थे, लेकिन संबंध ऐसे बिगड़े कि सिंधिया सीधे BJP की गोद में जाके गिरे, BJP का दामन थाम लिया। राहुल से छिटके सीधा अमित शाह के पास पहुंचे। सचिन पायलट ने भी अपना बोरिया बिस्तर पैक कर ही लिया था। BJP ने अच्छी खासी मोर्चेबंदी कर दी थी। वो तो ऐन वक्त राहुल गांधी ने अपना छोटा जहाज भेज दिया, वरना सचिन पायलट भी नए घर की दीवार पर भगवा रंग से अपने हाथ छाप चुके थे। कांग्रेस के राजस्थान में भी वारे न्यारे हो चुके थे। सवाल यह है कि क्या गांधी परिवार और पार्टी के कार्यकर्ताओं के बीच, नेताओं के बीच एक दीवार खड़ी हो गई है जिसने पार्टी लीडरशिप और आम कार्यकर्ता के बीच दूरी बढ़ा दी है, कम्युनिकेशन एक तरह से सस्पेंड कर दिए हैं या कम हो गया है कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन गैप बढ़ रहा है। सवाल यह कि क्या पार्टी में सीनियर नेताओं के मुकाबले युवा नेताओं को कम तरजीह दी जाती है, दी जा रही है?
और वो भी उस पार्टी में जिसका युवा नेतृत्व कभी राहुल गांधी के हाथ में था और जो दोबारा पार्टी की बागडोर संभालने की तरफ मजबूत कदम उस ओर बढ़ा चुके हैं। यंग हो या ओल्ड, पार्टी में एक कम्युनिकेशन का अकाल तो आ ही चुका है। शायद इसलिए पार्टी के दो दर्जन सीनियर नेताओं ने लगभग दो महीने पहले SoniaGandhi को चिट्ठी लिखकर कलेक्टिव लीडरशिप की बात की थी। पार्टी के ताने बाने, उसके स्ट्रक्चर में जरूरी फेरबदल की वकालत की थी। पार्टी को दोबारा जिलाने का सुझाव दिया था। इसको जीवित करना फिर से बहुत जरूरी है और यही वक्त है। लेकिन देखिए, समझिए, पार्टी खुद को रिवाइव करने के लिए क्या-क्या हथकंडे अपना रही। अगले महीने मध्य प्रदेश के उपचुनाव के लिए कांग्रेस ने छतरपुर के बड़ा मलहरा विधानसभा सीट से साध्वी राम सिया लोधी को टिकट दिया है। राम सिया लोधी का टीकमगढ़ और छतरपुर इलाके में राम कथावाचक के रूप में काफी नाम है। वो साध्वी हैं, गेरुआ वस्त्र पहनती हैं और अपने आश्रम में रहती हैं। लेकिन चुनावी टिकट मिलने के बाद साध्वी राम सिया लोधी ने एक लाइन में पार्टी ऑफिस का उद्घाटन करने गई तो वहां पर उन्होंने कुछ ऐसी पटकथा बुनी कि चुनावी द्वंद्व की आने वाले कि जब अपने प्रतिद्वंदी के बारे में उन्होंने उनका नाम तो नहीं लिया, मगर ये ज़रूर कहा कि वो जो है वो कालनेमी है और खुद को हनुमान बताया। अब कालनेमी कौन था? कालनेमी वो राक्षस था रामायण में, वो जो साधु के भेष में हनुमान से मिला, मगर जिसका असली रूप हनुमान पहचान गए और उसकी फिर बुरी गत कर दी उन्होंने। तो साध्वी रामसिया ने कहा कि उनके प्रतिद्वंदी कालनेमी है और वो खुद हनुमान। कांग्रेस ने एक आश्रम में रहने वाली साध्वी पर चुनावी दांव लगाने की आखिर क्यों सोची? इसके पीछे एक बड़ा कारण यह भी है कि BJP की कद्दावर नेता और पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती उसी इलाके की हैं। पैदाइश उनकी वहीं की है, टीकमगढ़ की। हालांकि उमा भारती का संसदीय क्षेत्र खजुराहो रहा और फिर अब भोपाल रहा, लेकिन टीकमगढ़, छतरपुर, खजुराहो सब आसपास के इलाके हैं। वो लोध नेता भी हैं, इसलिए छतरपुर भी उनका प्रभाव क्षेत्र है। BJP ने मौजूदा विधायक प्रद्युम्न सिंह लोध को टिकट दिया है। अब ये कौन है प्रद्युम्न सिंह लोध, जो 2018 में कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़े और जीते थे। फिर उन्होंने ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ कांग्रेस छोड़ दी, लेकिन अभी वो BJP में है और सुन रहे हैं उमा भारती उनके लिए चुनाव प्रचार भी करेंगे। मध्य प्रदेश में 28 विधानसभा सीटों के लिए 3 नवंबर को उपचुनाव होने हैं। ये मिनी इलेक्शन जैसा नजारा होगा, क्योंकि कांग्रेस के लगभग 2 दर्जन विधायक पार्टी छोड़कर ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ BJP चले गए थे, आपको याद हो तो, जिसके बाद कमलनाथ की सरकार गिर गई थी। सवाल यह कि राहुल की कांग्रेस को चुनाव में BJP को शिकस्त देने के लिए उसके ही हथकंडे क्यों अपनाने पड़ रहे हैं? हो सकता है कि चुनाव जीतने के लिए ये एक टैक्टिक्स है, हो सकता है इसके अच्छे नतीजे भी आए, कांग्रेस को मिले, हो सकता है। लेकिन क्या राजनीति में धर्म का तड़का मारना जरूरी है? क्या कांग्रेस ये बताना चाहती है कि चुनाव जीतने के लिए धर्म की राजनीति से उसे भी परहेज नहीं है? उस इलाके में लोध और यादव वोट अधिक हैं, तो क्या लोध वोट के साथ साथ कांग्रेस साध्वी राम सिया की आस्था के फैन बेस को भी टटोलना चाहती है, उसका भी फायदा उठाना चाहती है? क्या कांग्रेस कैसे भी ये चुनाव जीतना चाहती है, चाहे चुनाव में धर्म का भी सहारा क्यों ना लेना पड़े? सवाल यह भी है कि जब कांग्रेस राम सिया जैसी गेरुआ धारण करने वाली राम कथावाचक साध्वी को चुनावी अखाड़े में उतार रही, तो क्या वो BJP के हिंदुत्व का जवाब उसी भाषा में नहीं दे रही? कांग्रेस बदले की भावना से ये उपचुनाव लड़ना चाहती है। ये चुनावी नतीजे तय करेंगे कि शिवराज सिंह चौहान की सरकार गिरेगी या टिकेगी। लेकिन कांग्रेस की रणनीति से साफ है कि BJP को हराने के लिए वो किसी भी मामले में उससे 19 नहीं दिखना चाहती। मेरा आज का सवाल मैं फिर दोहराता हूं, क्या मध्य प्रदेश चुनाव में कांग्रेस सॉफ्ट हिंदुत्व कार्ड खेल रही? अपने जवाब हाँ या ना में जरूर दीजिएगा। तो ये थी आज की न्यूज़बाजी। फिर मिलेंगे एक नई न्यूज़बाजी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।